आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो देखो क्वेश्चन में कहा गया read the following graph and answer the question. देखो हमें रडार graph गिवन है, उसमें चार पार्टीज ने जो सीट जीती है डिफरेंट स्टेट्स में वो हमें गिवन है। ए पार्टी ने जो जीती है उनको रोम्बस पॉइंट से रिप्रेजेंट किया गया, बी की सीट्स को स्क्वायर पॉइंट से, सी की को सर्कल पॉइंट से और डी ने जो जीती है उनको ट्रायंगुलर पॉइंट से रिप्रेजेंट किया गया। क्वेश्चन में कह रहा है 40% of members of Haryana legislative assembly and 50% members of UP legislative assembly are chargesheeted for involvement in crimes. Among these 50% and 20% are females in Haryana and UP Legislative Assembly respectively. The number of male members of Haryana Legislative Assembly who are chargesheeted is what percent more? वो कितना परसेंट मोर या फिर लेस है और less the number of female members of the UP Legislative Assembly who are chargesheeted. तो देखो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं टोटल मेंबर्स की। एक तो Haryana की बात करेंगे और एक हम UP की बात करेंगे। टोटल सीट्स की बात करेंगे। देखो total seats, sorry total members की बात करेंगे और टोटल मेंबर्स किसके बराबर होंगे, जितनी सभी पार्टीज ने मिलकर उस स्टेट में सीट जीती है उसके बराबर होंगे। तो टोटल मेंबर हमारे पास, अगर हम बात करें Haryana की बात कर लेते हैं। देखो Haryana में देखो सबसे पहले बात करें तो ए पार्टी ने जो सीट जीती है वो हमारे पास कितना हो जाएगा, 20 हो जाएगा। हम राइट डाउन करते चलते हैं। देखो 20। अगर बात करें सर्कल पॉइंट, मतलब सी पार्टी ने जो सीट जीती है वो कितनी है, 15 है। उसके बाद देखो जो हमारे पास यहाँ पर रोम्बस पॉइंट और स्क्वायर पॉइंट सेम एक ही पॉइंट पर है, मतलब इन दोनों ने पांच पांच सीट्स जीती हैं। तो 20 प्लस 15 प्लस 5 प्लस 5 कितना हो जाएगा, देखो 20 और 10 30, 30 और 10 40 और 5 45। तो टोटल मेंबर हमारे पास कितने आ गए, 45 मेंबर आ गए चारों पार्टीज के मिलाकर। UP की बात कर लेते हैं। देखो UP की जब हम उत्तर प्रदेश की बात करेंगे तो देखो सर्कल पॉइंट पर जो, सॉरी स्क्वायर पॉइंट पर जो वैल्यू है वो कितनी होगी, देखो इस लाइन पर जो वैल्यू मतलब कि 25, यहाँ पर वैल्यू 25, तो 25 सीट्स जो है बी पार्टी ने जीती है। सर्कल पॉइंट पर जो वैल्यू उसकी बात कर लेते हैं तो वैल्यू कितनी है, 20, तो मतलब सी पार्टी ने 20 सीट्स जीती है। उससे नीचे बात करें तो ट्रायंगुलर मतलब डी पार्टी ने कितनी सीट्स जीती है, 15 है उससे नीचे वैल्यू। उससे नीचे बात करें तो 10 सीट्स जो है ए पार्टी ने जीती है। तो सभी को ऐड कर देंगे, 10 प्लस 20 कितना हो जाएगा, 30, 30 प्लस 15 45, 45 और 5 50, 50 और 20 को ऐड करेंगे तो हमारे पास 70 आएगा। तो यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ मेंबर्स कितना आ गया, 70 मेंबर्स आ गया, जब 70 सीट्स उन्होंने जीती हैं चारों पार्टी ने मिलाकर। तो अब हम बात कर लेते हैं chargesheeted मेंबर, जिन पर chargesheeted है, chargesheeted मेंबर्स की बात करेंगे हम।
क्राइम के बेस पर। तो देखो हमें बताया गया कि जो हम अमंग दीज 50% एंड 40% मेंबर जो है Haryana legislative assembly में और 50% मेंबर जो है UP legislative assembly में आर chargesheeted है। तो Haryana में 40% है, तो 45 का 40% हम फाइंड आउट कर लेंगे। टोटल मेंबर्स 45 है, उसमें से हमें बताया गया कि 40% जो है chargesheeted है। यहाँ पर बात करें तो हमें बताया गया है कि परसेंट जो मेंबर्स हैं वो chargesheeted है UP मेंबर जो है UP legislative assembly में, वो 50% मेंबर chargesheeted है। तो 70 का 50% हम फाइंड आउट कर लेंगे। यहाँ से देखो एक जीरो से एक जीरो, टू से ये टू टाइम्स चला गया और ये फाइव टाइम्स, फाइव से फोर्टी फाइव, नाइन टाइम्स, तो टोटल chargesheeted मेंबर हमारे पास 18 आ गया यहाँ पर तो, और यहाँ पर वन टाइम और टू टाइम्स, टू से काट देंगे 70 को थर्टी फाइव टाइम, तो यहाँ पर chargesheeted मेंबर 35 आ गए हमारे पास। उसके बाद हमें कहा गया कि 50% Haryana में और 20% फीमेल जो है UP में। chargesheeted में से जो फीमेल का जो नंबर है वो कितना है, 50% है Haryana में। तो, तो हम बात करेंगे फीमेल मेंबर्स की जो chargesheeted है, female chargesheeted member, seated member 50% है Haryana में। 50% मतलब टोटल 18 chargesheeted मेंबर है, उसमें से 18 का 50% हम कितना फाइंड आउट कर लेंगे। देखो वन टाइम 50 से ये टू टाइम्स, टू से ये नाइन टाइम्स, तो फीमेल कितनी हो गई, 9 हो गई। अगर बात करें UP में तो UP में सिर्फ 20% जो फीमेल्स है chargesheeted मेंबर्स में से वो chargesheeted है। तो यहाँ पर फीमेल्स का नंबर कितना आ जाएगा, देखो टोटल 35 है, उसमें से उसका 25% फीमेल है। 0 से 0, 2 से ये 5 टाइम्स, 5 से ये 7 टाइम्स, तो यहाँ पर फीमेल 7 आ गई। ठीक है, अगर हम बात करें मेल की, Haryana में मेल chargesheeted मेंबर कितने हो जाएंगे, मेल chargesheeted member is equal to, तो 18 में से फीमेल को माइनस कर देंगे तो 18 माइनस 9 करेंगे तो कितना आ गया, 9 मेंबर्स हैं। अब हमें कहा गया है कि जो the number of male members of Haryana legislative assembly who are chargesheeted, तो Haryana में legislative assembly में जो मेंबर्स chargesheeted है मेल मेंबर्स वो कितने हैं, 9 है। ठीक है, वो पूछ रहा है is what percent more और less than number of female members in of the UP legislative assembly who are chargesheeted. तो फीमेल जो कि UP legislative assembly में chargesheeted है वो कितनी है, 7 है। तो 9 जो है वो कितना कम या ज्यादा है परसेंटेज में, वो पूछ रहा है हमसे 7 से। तो रिक्वायर्ड परसेंटेज हमारा कितना आ जाएगा, देखो required percentage will be equal to, तो देखो 9 7 से ज्यादा है तो हम कह सकते हैं कि मोर इज इक्वल टू कितना ज्यादा है, देखो 9 minus seven is equal to 2, तो 2 ज्यादा है, तो रिक्वायर्ड परसेंटेज हमारे पास कितना आ जाएगा, 2 ज्यादा है किसके कंपैरिजन में, 7 के कंपैरिजन में, तो जिससे कंपेयर करते हैं उसको नीचे लिखेंगे मल्टीप्लाई बाय 100, तो हमारे पास 200 डिवाइड बाय 7% आ गया। 200 डिवाइड बाय 7, 200 को जब 7 से भाग देंगे तो हमारे पास कितना आएगा, 28.57%। और देखो ज्यादा या कम भी पूछा तो हम कह सकते हैं कि मोर है, तो 28.57% मोर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखो 28.57% मोर हमें फर्स्ट ऑप्शन में ही गिवन है, so option 1 will be correct answer to this question. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।